टाइफाइड जिसे मोती जरा की बीमारी के नाम से भी जाना जाता है एक बहुत ही भेंकर संक्रामक बीमारी होती है और इसका पता चलते ही तुरंत इलाज कराना बहुत जरोरी होता है वरना जान का खतरा पैदा हो जाता है टाइफाइड होने पर बुखार रहने लग जाता है, सिर्धर्द से फटने लगता है, भूक लगना बहुत कम या बंद हो जाती है, लगातार पतले दस दोने लग जाते हैं, या फिर कब्स रहने लग जाती है नमस्से, मैं हूँ सचिंगोयल और आपका स्वागत करता हूँ, इकुंजी चैनल पर तो ऐसे में क्या करें, कुछ ऐसे घरे लोग उपाए हैं, जो टाइफाइड में बहुत ही गजब के फाइदे मन्द हैं, टाइफाइड होने पर आप तुरंत इनको अपना सकते हो, और टाइफाइड की समस्या से पूरी तरह से छोटकारा पा सकते हो, तो यहाँ पर सबसे पहले हमने लिया है पूदीना, यह पूदीना टाइफाइड की समस्या को खतम करने के लिए बेहदी लाब दयक होता है, पूदीने का जो इस्सिमाल इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा, यह आपको बहुत पसंद आएगा, यह ऐसा उपाय है कि अगर आपने इसको ती तुलसी की पतियां ले ली हैं, तुलसी भी टाइफाइड की समस्या को खतम करने के लिए बेहदी फायदे मन्द होती है, इसके बाद में हमने यहाँ पे एक चोटा सा टुकडा अधरक का लिया है, अधरक की तासीर गरम होती है, लेकिन यह आपको कई सारे फायदे देती है अगर आप थोड़ी सी दरक चाय में डालकर गरमियों में भी पीते हैं, तो यह आपको बहुत सारे फायदे देती है, आपके पेट में गरमी नहीं बढ़ने देती है, इसकी तासीर गरम जरूर होती है, लेकिन आपके पेट के लिए बहुत ज़्यादा फायदे मन्द होती ह और इस्पेशली जिसको अभी टाइफाइड की समस्य है, वो तो इसका इस्तेमाल जरूर करें, उनके लिए तो यह समझी है, सूने पे सुआ गाया है, तो यहाँ पर हमने छोटा सा टुकडा अदरक का लिया है, और इसको चील लिया है, अगली चीज हमारे पास यहाँ पर ह जो चीजें मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, यह कितनी मातरा में डालनी है, आपको पुदीना इतना इस्तेमाल करना है, साथ में 3-4 लौंग, 1 इंच के करीब अधरक का टुकडा, और 7-8 तुलसी की पत्तियां लेनी है, पस इतनी मातरा काफी है इन चीजों की, लेकिन अब इसका थोड़ा बहुत भी कुछ आपके शरीर में रह जाता है, तो यह फिर से आपको परिशान करता है, इसलिए जब भी आपको यह सता रहा हो, या अभी आपको शुरू ही हुआ हो, तो आप खाने पीने का और साफ सपाई का बहुत ध्यान रखें, आपको यह दो बारा इनका इस्तिमाल करना बता देता हूँ, सबसे पहले हम पूदीना के साथ में यहाँ पे इसके लिए बना कर त्यार करेंगे, तो सबसे पहले आप चाय के पतीले में एक बड़ा कप पानी डाल दें, कप अगर छोटा है, तो डेड़ कप पानी डाल लें, और पानी को गरम हो गरम होने के लिए रख दें, जब पानी के अंदर इस तरह से उबाल आ जाएगा, तो जो पूदीना की पतियां ली थी आपने, किनकर 20 पति लें पूदीना की, 15-20 पति काफी एक बार के इस्तिमाल के लिए, लेकिन इस्तिमाल से पहले, पूदीने की पतियों को 3-4 बार पा आपको इन सब चीजों का ध्यान रखना होता है, तो साथ में जो अधरक हमने ली थी, एक इंच का छोटा सा अधरक का टुकड़ा आपको ग्रेट करके, कदुगस करके यहां पर डाल देना है, बहुत ज़्यादा अधरक आपको नहीं डालनी है, बस इनको डालने के बाद में, अब आपको क्या करना है, जैसे ही इसके अंदर उबालाने लगेगा, तो इसको अच्छे से चम्मत से चला दें, और गैस का फ्लेम कम कर दें, इसको आप कम से कम 4-5 मिनट तक धीमियाच्वर पकने दें, जिससे कि पूदेने की पत्तियों का अधरक का जो सत है, रस है, वो आप इसे इतना पका लें, कि पानी आधा रह जाए, तो यहाँ पर इसको अच्छे से पका लिया है, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, और इसको हम थोड़ी सी देर, 2-3 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे कि इसका टेंपरेचर हलका सा कम हो जाए, यानि ये थोड़ सही रह गया है, तो एक तो पीने के लिए ये बनकर तयार हो गया है, इसमें और कुछ भी डालने की जूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको मीटा डालना हो, तो आप इसमें एक चमत शेहद मिक्स कर सकते हो, शेहद भी टाइफएड के पेशेंट के लिए बहतरीन होता है, बह तो तुलसी की 5 पती ले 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 और एक छोटा सा अधरक का टुकड़ा ले ले ले, उसको पानी में बॉइल करके शेहद मिक्स करना चाहें, तो कर सकते हो, उसको पी सकते हो, अगर किसी के पास बाइचांस तुलसी भी नहीं है, तो लॉंग सभी के गरों मिल जाएगी, आसा कैसे खौलने दे, और उसके बाद में उस पानी को आप रखकर ठंडा कर ले, मतलब नॉर्मल टेंपरिचर का कर लेना है, ये ध्यान रखें, फ्रिज की जो चीजें होती है, वो तो आपको महीने डेड़ महीने तक खानी ही नहीं है, क्योंकि टाइफाइड में अगर एक बार में नहीं पीना है, दिन बर में आप थोड़ा-थोड़ा एक-एक कप करके जब भी पानी पीएंगे, तो वो लॉंग वाला पानी ही पीएं, और अगर लॉंग का पानी नहीं पी रहे हैं, तो नॉर्मल जो पीने का पानी होता है, उसको हमेशा बॉया करके पिएं, ठंडा पानी या बिना बॉयल कियावा पानी बिल्कुल बिना पियें वो टाइफाइड के पेशेंट के लिए सही नहीं है अगर रोजाना संभव हो तो एक गिलास गुनगुने पानी में एक चमच इस तरीके से शहट डालके अच्छे से मिक्स करें और दिन में सिर्फ एक बार ले लें आप आपके लिए ये बेतरीन होता है शहट जो होता है बेदी फायदे देने वाला होता है तो ये था हमारा आज का टाइफएड के लिए बेदी रामबान घरेले उन्नुस्खा अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कीजिए आप से अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी